ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार, जय सिया राम, राधे राधे। मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के ई अक्षर से शुरू होता है, इन लोगों के जीवन में कब कब और क्या-क्या परिवर्तन होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हर हर महादेव कमेंट कर दें। मित्रों, यदि आप अपनी जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में अगर आप कोई भी बातें मेरे से पता करना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पर यदि आप मुझे मैसेज करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें, क्योंकि यह वीडियो आपके आने वाले दो वर्षों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि साल 2022 एवं साल 2023 में जिन लोगों का नाम ई अक्षर से शुरू होता है, उन लोगों का आर्थिक जीवन, उन लोगों का करियर, उनका प्रेम संबंध, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, करियर, नौकरी, शिक्षा, ये सारी चीज़ें कैसी होगी। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके आर्थिक जीवन के बारे में। मित्रों, साल 2022 एवं साल 2023 में आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
आने वाले दो वर्षों में आपके लिए इनकम के नए नए रास्ते खुलेंगे। आपको पैसे कमाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा। आने वाले दो वर्षों से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुक गया था, कहीं फंस गया था, तो आने वाले दो वर्षों में आपका रुका हुआ धन आपको अवश्य मिलेगा। इस रुके हुए धन के कारण आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत और बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आप में से बहुत से जातक, बहुत से दर्शक अपने पैसे को घर, जमीन, गाड़ी, गहना, जेवर यानी कि जो भी कीमती सामान है, इन कीमती सामानों पर खर्च करेंगे। लेकिन इन खर्चों के अलावा आपका फिजूल खर्ची बहुत ज़्यादा होगा। तो आने वाले दो वर्षों में अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा, आपको कंट्रोल करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने धन संपत्ति को किसी भी व्यापार, किसी भी व्यवसाय में लगाना चाहते हैं, तो आने वाले दो वर्षों में यदि आप लंबे समय के लिए निवेश करते हैं तो लंबे समय में किए गए निवेश के कारण आपको बहुत ज़्यादा फायदा, बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आपके घर में कोई फंक्शन या कोई मांगलिक कार्य होगा, कोई शुभ कार्य होगा, जिस काम के कारण आपका पैसा बहुत ज़्यादा खर्च होगा। तो आने वाले दो वर्षों में इन खर्चों के अलावा आपको पैसे बचाने पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि आपके आने वाले दो वर्षों के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले दो वर्षों से पहले यदि आप कर्जे में थे तो आने वाले दो वर्षों में उस कर्जे को चुकाने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। उस कर्जे को चुकाने के बाद आपको पैसे बचाने पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो आने वाले दो वर्षों में आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले दो वर्षों में आपका शिक्षा, आपकी पढ़ाई लिखाई कैसी होगी। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आपके पढ़ाई लिखाई के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
आने वाले दो वर्षों में आपके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी दर्शक, जो भी जातक आने वाले दो वर्षों में प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आने वाले समय में प्रतियोगी परीक्षा के तैयारी में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी छात्र लंबे समय से नौकरी की तलाश कर रहे थे तो आने वाले दो वर्षों में आपको नौकरी की प्राप्ति होगी। इस नौकरी के कारण आपको पैसे कमाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में यदि आप पढ़ाई लिखाई के कारण अपने घर से बाहर जाना चाहते हैं तो आने वाले दो वर्षों में इस काम को करने में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले दो वर्षों में आपका पारिवारिक जीवन कैसा होगा। आने वाले दो वर्षों में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण कैसा होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप किसी भी मुसीबत, किसी भी परेशानी में पड़ते हैं तो मुसीबत के समय आपके घर वालों का साथ, आपके घर वालों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। घर वालों के साथ, घर वालों के सपोर्ट के कारण आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहने के बावजूद बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके माता-पिता का साथ, आपके माता-पिता का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आपके माता-पिता के साथ इन लोगों के सपोर्ट के कारण आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहने के बावजूद बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो यही था आपके आने वाले दो वर्षों का राशिफल। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, आने वाले दो वर्षों में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, शनिवार के दिन यदि आप पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, यही था आपके आने वाले दो वर्षों का राशिफल एवं अनोखा टोटका। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।